इस वीडियो में हम देखने वाले हैं कि साल 2023 के अंदर अगर हमें एक zero balance account open करना है तो इन सारी बैंक्स में से किस बैंक में हमें अपना अकाउंट ओपन करना चाहिए, जहां पर हम video kyc के माध्यम से ही घर बैठे अपना अकाउंट ओपन कर पाएं और अकाउंट में हमें बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत ना पड़े, और कौन सा बैंक हमें चूज़ करना चाहिए जिसमें कि सबसे ज़्यादा हमें बेनिफिट मिले। डिटेल में इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो इस वीडियो में हमने जो पहला बैंक रखा है उसका नाम है एसबीआई, यानी कि स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। अब यहाँ पर ये जो बैंक है, आप सभी लोग जानते हो कि सबसे पुराना बैंक है और भारत का सबसे बड़ा बैंक है, जिसमें कि हमारे पेरेंट्स के भी अकाउंट इन्हीं सब बैंक में होते थे। और वैसे तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जब भी आप इसमें अकाउंट को ओपन करते हो तो इसमें एक minimum balance को मेंटेन करने की ज़रूरत पड़ती थी, लेकिन खुशी की बात यह है कि लिमिटेड टाइम के लिए ये जो अकाउंट है आप देखोगे कि zero balance के थ्रू आप ओपन कर सकते हो। इस अकाउंट में आपको बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। और एसबीआई जैसा बैंक यहाँ पर आप देखोगे कि video kyc की फैसिलिटी लेके आया है, जहाँ पर आप घर बैठे ही video kyc के माध्यम से अपना जो अकाउंट है उसको एक्टिवेट कर सकोगे। और इस अकाउंट में कोई भी लिमिटेशन नहीं होगी, कितना भी बैलेंस आप अपने अकाउंट में रख सकते हो और कितना भी बैलेंस आप निकाल सकते हो। ऐसा भी नहीं है आपको कोई बैलेंस यहाँ पर मेंटेन करने की ज़रूरत होगी। अब यहाँ पर ये जो लिमिटेड पीरियड ऑफर है, अब हो सकता है कब तक चलेगा ये कोई भरोसा नहीं है, तो अभी टाइम है आप अकाउंट को ओपन कर सकते हो। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है योनो एप्लीकेशन के अंदर आप मैनेज कर सकते हो। योनो एप्लीकेशन काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है एसबीआई की, जिसमें कि बैंकिंग से रिलेटेड सारे के सारे काम आप सभी के इसी एप्लीकेशन में हो जाएंगे। और इस अकाउंट को अगर आप ओपन करोगे तो इसमें आप सभी को एक डेबिट कार्ड इशू हो जाता है, जो कि classic silver global debit card होगा, जो कि फ्री में ही आपको इशू हो जाएगा। लेकिन इस कार्ड को इशू होने के बाद में आप सभी को इसका एनुअल रिन्यूअल मेंटेनेंस चार्जेस देने होंगे, जो कि यहाँ पर अलग-अलग दिखाए गए हैं जिस भी कैटेगरी का आपका कार्ड होगा। जैसे कि आप देखोगे सिल्वर ग्लोबल कॉन्टैक्टलेस जो कार्ड होगा, इसमें आप सभी को one twenty five rupees renewal charges देने होंगे। वहीं आप सभी को एक इंश्योरेंस चार्ज भी हंड्रेड रुपीज़ का करीब वेयर करना होगा, तो यानी कि टू हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ करीब आप सभी को हर साल डेबिट कार्ड के चार्जेस देने होंगे। अब यहाँ पर ये जो डेबिट कार्ड इशू किया जाएगा, इसके थ्रू आप हर महीने करीब पांच ट्रांजैक्शन फ्री में एसबीआई एटीएम में कर सकते हो। वहीं अगर आप किसी अदर बैंक के एटीएम में ये ट्रांजैक्शन करते हो तो लोकल में अगर आप ग्रामीण क्षेत्र में हो तो वहाँ पर पाँच के पाँच ही आपको मिलेंगे किसी भी एटीएम में विड्रॉल कर सकते हो। लेकिन अगर आप किसी मेट्रो शहर से हो, बड़े शहर से हो, वहाँ पर आप सभी को अदर बैंक पे अगर आप कोई भी विड्रॉल करते हो तो, तो, तो आपको मैक्सिमम तीन ट्रांजेक्शन ही फ्री में मिलने वाले हैं। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इसमें जो भी आप फंड रखोगे उस पर इंटरेस्ट क्या मिलेगा, तो आपको बता दूं कि 2.70% इंटरेस्ट रेट यहाँ पर आपको दिया जाता है, जो कि काफ़ी कम है। यहाँ पर जितनी भी बैंक हम कंपेयर करेंगे सबसे कम अगर कोई इंटरेस्ट रेट देता है तो वो एसबीआई ही है। अब एसबीआई में इंटरेस्ट के अलावा अगर आप एफडी करते हो तो एफडी के भी रेट यहाँ पर मैंने आपको दिखा रखे हैं, जिसमें कि एक साल की अगर आप एफडी करते हो तो 6.80% का आप सभी को इंटरेस्ट मिलने वाला है, जो कि अलग-अलग स्लैब में जितने ज़्यादा दिन की आप एफडी करोगे उसके हिसाब से ज़्यादा आपको इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। तो ये तो हो गया स्टेट बैंक ऑफ इंडिया का अकाउंट, जिसमें कि आप अभी भी video kyc के माध्यम से अकाउंट ओपन कर सकते हो। लेकिन यहाँ पर अकाउंट को जब आप ओपन करो तो ध्यान रखना है कि इंस्टा प्लस सेविंग जो अकाउंट है यही आपको ओपन करना है। अदर बैंक अकाउंट जो एसबीआई के हैं उनमें आपको अभी भी बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। और ख़ास बात यह है कि इसमें आपको पासबुक भी मिल जाती है। बहुत सारे लोग, वैसे तो आज की डेट में पासबुक की ज़रूरत नहीं है, अगर आप डिजिटल तरीके से मैनेज करना चाहो तो सारे ट्रांजेक्शन आप ऑनलाइन ही देख सकते हो, लेकिन अगर आपको फिजिकल पासबुक की ज़रूरत है तो आप एसबीआई में ले सकते हो। ये जो पासबुक है आपको ब्रांच विजिट जब आप करोगे तो वहां से मिल जाएगी। तो एसबीआई के बाद में अगला जो बैंक है वो है एफआई मनी। अब ये बहुत सारे लोगों के लिए हो सकता है नया हो, लेकिन ये जो बैंक है आज की डेट में काफ़ी पॉपुलर हो रहा है, क्योंकि इस बैंक में कई सारी ऐसी सर्विसेज आपको मिल जाती हैं जो कि आ, ये जो अकाउंट है इसको डिफरेंट बनाती हैं, अन्य बैंकों से बिल्कुल अलग बनाती हैं। अब ये जो अकाउंट है एफआई, जैसे कि यहाँ पर, अब यहाँ पर एफआई मनी एक न्यू बैंक है। अब न्यू बैंक एक नया कॉन्सेप्ट है जिसमें कि आप सभी लोग इन सारी बैंक्स की फिजिकल ब्रांच नहीं देखते होंगे, आसपास में आपको इसकी ब्रांचेस नहीं मिलेंगी, लेकिन ये अनुबंध करके रखे हैं फेडरल बैंक के थ्रू। इनका अकाउंट आप ओपन करते हो तो फेडरल बैंक यहाँ पर आप सभी का पाँच लाख रुपए तक का जो मनी है वो इंश्योर रखेगा। कभी भी अगर कुछ भी होता है तो जैसे कि DICGC जो ऑर्गेनाइजेशन है वो पाँच लाख रुपए तक का इंश्योर्ड देता है कि आपका जो पैसा है वो पूरी तरीके से सुरक्षित है। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इसकी कई सारी ऐसी खासियत हैं, तो वन बाय वन आप सभी को एक्सप्लेन करता हूँ। एक तो ये जो अकाउंट है ये minimum balance इसमें मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। ज़ीरो फॉरेक्स रेट लगता है अगर आप फॉरेन में कोई भी फंड ट्रांसफ़र करते हो। किसी भी एटीएम से आप पैसे को विड्रॉल कर सकोगे। इसी के साथ में इस अकाउंट में कोई हाइडन फीस नहीं होगी और आप सभी का जो पैसा है वो पाँच लाख रुपए तक का पूरी तरीके से इंश्योर है और video kyc के माध्यम से ये जो अकाउंट है आप ओपन कर सकते हो। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट आप ओपन करोगे तो इस अकाउंट में आप सभी को zero balance की फैसिलिटी मिल जाती है। बाकी इसमें जो डेबिट कार्ड इशू किया जाता है, अगर Virtual Debit Card आप लोगे तो उसके आपको कोई भी चार्जेस देने की ज़रूरत नहीं होगी। अब Virtual Debit Card क्या होता है कि एक इलेक्ट्रॉनिक कॉपी आपको जनरेट करके दे दी जाती है, जिसके थ्रू आप गूगल पे, फ़ोन पे, भीम यूपीआई जितनी भी एप्लीकेशन है उनमें आप रजिस्टर कर सकते हो। ऑनलाइन अगर आपको शॉपिंग करना है तो उसके थ्रू आप कर सकते हो, लेकिन फिजिकल अगर एटीएम में अगर आपको उस कार्ड को यूज़ करना है तो आपको अपने घर के पते पर मंगाना होगा। तो यहाँ पर फ्री जो डेबिट कार्ड है वर्चुअल वो तो आपको मिल जाएगा, लेकिन अगर आपको घर के पते पर डेबिट कार्ड चाहिए तो उसके लिए आप सभी को चार्जेस यहाँ पर देने होंगे, जो कि यहाँ पर आपको बताया गया है कि वन नाइन्टी नाइन रुपीज आपको कॉस्ट करेगा अगर आप फिजिकल घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से डेबिट कार्ड को मंगाना चाहते हो। बाकी इसका रिन्यूअल चार्जेस भी वन नाइन्टी नाइन रुपीज हर साल आपको देना होगा फर्स्ट ईयर के बाद में, जो कि अक्सर हर बैंक आपको लगाती है। और इस कार्ड के जरिए भी आप एटीएम के अंदर फाइव विड्रॉल हर महीने कर सकते हो। अब यहाँ पर फेडरल बैंक हो या फिर कोई अदर बैंक हो, उनमें आप इस कार्ड के जरिए पैसे को विड्रॉल कर सकते हो। फाइव विड्रॉल के बाद में इक्कीस रुपये पर ट्रांजेक्शन चार्जेस लगेंगे, जितना भी पैसा आप विड्रॉल करोगे। अब यहाँ पर ये एक डिजिटल अकाउंट है। इस डिजिटल अकाउंट में वैसे तो आप सभी को चेकबुक की ज़रूरत नहीं होती है, लेकिन अगर आप चेकबुक लेना चाहो तो एफ आई मनी आप सभी को इसकी भी फैसिलिटी देता है। जैसे आप video kyc करोगे, video kyc करने के बाद में आप यहाँ पर चेकबुक को मंगा सकते हो, जिसमें कि हंड्रेड रुपीज़ के आपको चार्जेस देने होंगे और दस लिप्स आप सभी को चेक की मिल जाएंगी। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इसको आप जब मैनेज करोगे आप इस एप्लीकेशन के अंदर कई सारे ऐसे ही इंटरफेस आप सभी को देखने को मिलते हैं, जिसकी वजह से आप सभी को काफ़ी अच्छा एप्लीकेशन लगेगा, जिसमें कि जितने भी आपके अकाउंट हैं वो एक ही जगह पर आप बैलेंस को चेक कर सकते हो। जैसे कि अगर आप सभी का एक बैंक खाता एच डी एफ सी में है, आई सी आई सी आई बैंक में है, तो आपको हर बैंक अकाउंट में जा करके लॉगिन करके बैलेंस को चेक करने की ज़रूरत नहीं होगी। आप एक ही जगह पर सारे ही अकाउंट का जो बैलेंस है वो देख सकते हो। बाकी यहाँ पर इस अकाउंट में आप सभी का जो भी फंड रहेगा उस पर आप सभी को थ्री पॉइंट ज़ीरो फाइव परसेंट का इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। बाकी अगर आप इस अकाउंट में एफडी करते हो तो एफडी कई सारे सिनारियों में अलग-अलग तरीके से आप कर सकते हो। एक तो इनकी है फ्लेक्सिबल, जिसमें आप एफडी कर सकते हो। बाकी इस अकाउंट में आपको एफडी अगर करना है तो उस पर भी आप सभी लोग देखोगे कि सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट एनम आप सभी लोग इंटरेस्ट पा सकते हो, जो कि काफ़ी ठीक ठाक है। अब यहाँ पर अगर आप एक साल के अंदर एफडी करोगे तो सिक्स पॉइंट सेवन फाइव परसेंट आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा, लेकिन एक साल से ज़्यादा होगा तो सेवन पॉइंट टू फाइव परसेंट का इंटरेस्ट आपको मिलने वाला है। तो ये तो हो गया एफआई। इसके बाद में अगला कौन सा बैंक होगा आप गेस करो, गेस क्या करो, आ ही गया। तो अगला बैंक है जुपिटर बैंक। ये भी एक नियो बैंक है, जैसे कि एफआई मनी था उसी तरीके से है। और ये जो बैंक अकाउंट है ये भी कुछ एडिशनल अपने बेनिफिट लाता है, कुछ अलग है फीचर, जिसमें कि इसका भी जो अकाउंट है वो फेडरल बैंक के अंदर ही ओपन होगा, जिसमें कि ये भी जुपिटर अकाउंट फेडरल बैंक से पावर्ड है, यानी कि पाँच लाख रुपए तक का जो मनी है वो डी आई सी जी सी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके तहत आप सभी का पाँच लाख रुपए तक का जो मनी है वो इंश्योर है। कभी भी कुछ भी बैंक में होता है तो आपको उससे कोई लेना देना नहीं, आपका पैसा पूरी तरीके से सुरक्षित है। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इसमें भी आप सभी को डेबिट कार्ड मिल जाता है कुछ इस तरीके का। बाकी इसकी जो एप्लीकेशन है वो काफ़ी पावरफुल एप्लीकेशन है, जिसमें कि आप यूपीआई अगर ट्रांजैक्शन करना चाहो तो वो इसी एप्लीकेशन के जरिए क्यूआर कोड को स्कैन करके कर सकते हो। इसमें डेबिट कार्ड को मैनेज करने के भी कई सारे ऑप्शन मिलते हैं, जिसमें कि अगर इस डेबिट कार्ड के यूजेस आपके नहीं हैं तो आप लोग इसको पहले से ही लॉक कर सकते हो। रात में आप सो रहे हो तो उस टाइम आपको ज़रूरत नहीं है कार्ड की, तो आप सभी लोग इसको स्लीप मोड में डाल सकते हो। जब तक आपको ज़रूरत नहीं है डेबिट कार्ड की, आप यहाँ पर इसको स्लीप मोड में रख सकते हो। बाकी इस अकाउंट में भी आप सभी की जितनी भी नेटवर्थ होगी, यानी कि जितने भी आप सभी के अदर बैंक अकाउंट होंगे, तो वहां पर उनका भी जो बैलेंस है आप एक ही जगह पर चेक कर सकते हो। और इस अकाउंट से जो भी आप स्पेंडिंग करोगे उनको आप ऑर्गेनाइज कर सकते हो, उनकी एक्टिविटी को आप ट्रैक कर सकते हो कि किस जगह पर आपने कितना पैसा खर्च किया है। बाकी ये जो अकाउंट है ये भी zero balance account है, जिसमें कि आपको कोई भी बैलेंस को मेंटेन करने की जरूरत नहीं है। आप सभी लोग zero balance account को ओपन कर सकते हो। इसमें भी आपको वर्चुअल जो डेबिट कार्ड इशू होता है वो फ्री में ही हो जाता है, जिसके लिए आपको कोई भी चार्जेस देने की जरूरत नहीं होती। लेकिन अगर आप ये जो डेबिट कार्ड है घर के पते पर मंगाते हो तो यहाँ पर आपको इस कार्ड के लिए आपको वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ के जो चार्जेस हैं वो बेयर करने होंगे। आप सभी को सेकेंड ईयर रिन्यूअल चार्जेस भी आप सभी को वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ देना होगा। अब यहाँ पर ये जो डेबिट कार्ड इशू होगा उसके ज़रिए आप एटीएम से फाइव ट्रांजैक्शन फ्री में ही कर सकते हो। उससे ज़्यादा करोगे तो आपको हर बैंक चार्ज लगाता है, तो यहाँ पर भी आप सभी को चार्जेस लगने वाले हैं। फाइव ट्रांजैक्शन आप सभी के फ्री में होने वाले हैं। अब यहाँ पर इस अकाउंट में जो भी आप पैसा डिपॉजिट रखोगे पाँच लाख रुपए तक का आप सभी का जो फंड होगा उससे नीचे 3.5% का इंटरेस्ट मिलेगा। उससे अगर ज़्यादा होगा तो 3.10% का इंटरेस्ट मिलेगा। उससे ज़्यादा है वैसे कोई नहीं रखने वाला है तो उसके लिए आगे हम डिस्कस नहीं करेंगे। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इसमें भी अगर आप एफडी करते हो तो एफडी के इंटरेस्ट रेट यहाँ पर बताए गए हैं। वन ईयर के लिए अगर आप एफडी करते हो तो seven zero seven point zero five percent का इंटरेस्ट रेट मिलेगा। वहीं फिफ्टीन मंथ से ज़्यादा की अगर आप एफडी करते हो तो सेवन पॉइंट फाइव जीरो परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिलने वाला है। और ये भी अकाउंट आप video kyc के माध्यम से ओपन कर सकते हो। अकाउंट को कैसे ओपन करना है उसका जो वीडियो है मैंने पहले ही बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका भी आपको लिंक मिल जाएगा, जिस पे क्लिक करके आप अपना अकाउंट ओपन कर पाओगे। अब जुपिटर बैंक पे बाद में अगला जो बैंक आता है वो है कोटक महिंद्रा बैंक। अब कोटक महिंद्रा बैंक की बात करें तो भाई ये एक ऐसा बैंक है जिसने zero balance account की ही शुरुआत की थी। हर बैंक अपना एक एवरेज बैलेंस मेंटेन करने के लिए बोलता था, लेकिन कोटक महिंद्रा बैंक ने पूरा सिनारियो चेंज कर दिया। बहुत सारे बैंक आज की डेट में zero balance account offer कर रहे हैं।
अब यहाँ पर इस अकाउंट में आपको क्या-क्या बेनिफिट मिलते हैं आप सभी को वो भी बता देता हूँ। तो सबसे पहले तो ये जो अकाउंट है ये भी आप video kyc के माध्यम से घर बैठे ही ओपन कर सकते हो, आप सभी को कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट होगा इसमें भी आप सभी को Virtual Debit Card free में मिल जाएगा इस तरीके का, जिसके जरिए आप ऑनलाइन शॉपिंग कर सकते हो, यूपीआई एप्लीकेशन में इसके जरिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। आप सभी को एटीएम के सारे नंबर्स वगैरह मिल जाते हैं। अब यहाँ पर अगर आपको डेबिट कार्ड फिजिकल अपने घर के पते पर चाहिए होगा तो इस कार्ड के लिए आप सभी को टू नाइन्टी नाइन रुपीज चार्जेस देने होंगे, जिसमें कि ये जो कार्ड है कुछ इस तरीके का आपको घर के पते पर पोस्ट के माध्यम से मिल जाएगा। बाकी कोटक महिंद्रा बैंक में आप चाहो तो अपने एटीएम कार्ड पर फोटो अपनी लगा करके भी कार्ड को मंगवा सकते हो, या फिर कुछ फोटोज वाले एटीएम कार्ड हैं जिसके लिए आप सभी को लगभग हंड्रेड रुपीज ज़्यादा पे करना होता है, आप वो कार्ड भी मंगा सकते हो। अब यहाँ पर ये जो डेबिट कार्ड आप इशू कराओगे इस पे भी आप सभी को पांच ट्रांजैक्शन हर महीने फ्री में मिलने वाले हैं, जो कि अगर आप इससे ज़्यादा ट्रांजैक्शन करते हो तो आप सभी को कुछ चार्जेस देने होंगे। अब यहाँ पर कोटक महिंद्रा बैंक में अगर आप अकाउंट को ओपन कर रहे हो तो zero balance account अगर आपको ओपन करना है तो ये आपको मोबाइल एप्लीकेशन के जरिए ही करना होगा। अगर आप इनकी फिजिकल ब्रांच में जाओगे तो वहाँ पर आप सभी को करीब आठ से दस हज़ार रुपये बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत होती है। अब यहाँ पर ऑनलाइन अगर आप अकाउंट को ओपन करते हो तो वो Kotak 811 जो अकाउंट होता है, जो कि zero balance account होता है, वही आप सभी का ओपन हो जाएगा, जिसमें कि जैसे कि मैंने जो बेनिफिट आपको बताया वो आपको बेनिफिट मिलने वाला है। zero balance से ही अकाउंट ओपन हो जाएगा, बैलेंस को मेंटेन करने की जरूरत नहीं होगी और चार परसेंट का आपको इंटरेस्ट रेट मिलेगा। Virtual Debit Card आपको फ्री में ही मिल जाएगा, अगर फिजिकल चाहिए तो आप मंगा सकते हो। आप फ्री में आप ट्रांजैक्शन भी यूज़ कर पाओगे, जैसे कि N F T, I M P S, U P I payment आप करते हो तो वो सारी सर्विसेज फ्री में आप यूज़ कर पाओगे। और इसका यूपीआई एप्लीकेशन आपको अलग से डालने की ज़रूरत नहीं है, इसी में आप सभी को यूपीआई का इंटीग्रेशन मिल जाता है, आप लोग वन क्लिक से पेमेंट को कर सकते हो। बाकी अगर आपको कोटक महिंद्रा बैंक में चेकबुक चाहिए तो वो आपको पर तीन रुपीज़ चेकबुक का चार्ज होगा, आप चेकबुक को मंगा सकते हो जितने भी लीव्स की आप मंगाओगे। अब यहाँ पर हर क्वार्टर फाइव लीव्स चेक आप सभी को फ्री में मिलने वाले हैं, जिसके लिए आपको कोई भी चार्जेस नहीं लगाए जाएंगे। उससे ज़्यादा आप लोग चेकबुक मंगाओगे तो थ्री रुपीज़ पर चेक आपको लगने वाले हैं। बाकी अगर आप एफडी की बात करो तो यहाँ पर आप सभी को सेवन पॉइंट वन परसेंट का इंटरेस्ट मिलेगा एक साल के लिए। वहीं अगर आप एक साल से कुछ ज़्यादा दिन कर देते हो, तीन सौ नब्बे दिन कर देते हो तो सेवन पॉइंट टू ज़ीरो यहाँ पर ये जो है इंटरेस्ट रेट हो जाएगा, जो कि ठीक ठाक है। और बैंक भी काफ़ी अच्छा है, इसका जो अकाउंट है वो भी आप video kyc के माध्यम से घर बैठे ही ओपन कर पाओगे। तो चलिए अब अगले बैंक की बात करते हैं, तो वो बैंक है भाई बदलाव हमसे है, बिल्कुल ये है AU small finance bank.
इसका भी जो अकाउंट है 0101, ये जो अकाउंट है ये आप ऑनलाइन प्रोसेस से ओपन कर सकते हो, जिसमें कि आप सभी को बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी और इसमें भी आप सभी को बेनिफिट ढेरों मिलने वाले हैं। सबसे पहला तो बेनिफिट आपको यही मिल जाता है कि सेवन परसेंट का आपको इंटरेस्ट मिल जाएगा saving account पर, जो कि मंथली आप सभी के बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएगा। तो चलिए इसमें भी डिटेल में डिस्कशन कर लेते हैं कि क्या-क्या हमें बेनिफिट मिलेंगे। तो सबसे पहले तो बेनिफिट मैंने आपको बता दिया कि इसमें आप सेवन परसेंट का आप सभी लोग जितना भी पैसा रखोगे उस पर मंथली इंटरेस्ट मिलेगा, आप सभी के बैंक खाते में हर महीने आ जाएगा, जिससे कि आप उस पैसे की एक अर्निंग की तरीके से समझ सकते हो। वहीं अगर आप एफडी करते हो तो 8.25 परसेंट का आप सभी को एफडी पर इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इस पे आपको रूपे प्लेटिनम डेबिट कार्ड मिलने वाला है, जिसमें कि आप सभी को इसकी एनुअल जो है फीस वन फिफ्टी रुपीज़ देनी होगी। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है ये भी video kyc के माध्यम से घर बैठे ही ओपन हो जाता है। इसके लिए आपको कहीं पर भी जाने की ज़रूरत नहीं है और बेसिकली ये ऑनलाइन यूजर्स के लिए ही अकाउंट है। अब यहाँ पर AU फाइनेंस बैंक आप सभी को एक ऐसी फैसिलिटी देता है जिसमें तो यहाँ पर ये भी जो अकाउंट है हम zero balance से ही ओपन कर सकते हैं, इसमें भी हमें बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी। और यहाँ पर आप सभी को डेबिट कार्ड पे भी कई सारे ऐसे बेनिफिट देखने को मिलते हैं जो कि अगर आप ऑनलाइन अक्सर शॉपिंग करते रहते हो तो उसमें भी आप सभी को इसका जो डेबिट कार्ड है काफ़ी बेनिफिट दिलाने वाला है। बाकी यहाँ पर AU फाइनेंस बैंक की एक खास बात यह है कि इनका एक ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसमें कि आप सभी लोग जितनी भी इनकी ब्रांचेस हैं उनको आप होम ब्रांच की तरीके से ट्रीट कर सकते हो। इन्होंने सौतेला व्यवहार नहीं रखा है कि नहीं आपने अपनी लोकेशन में अकाउंट को ओपन किया, इनकेस अगर आप दूसरी किसी लोकेशन में हो और अकाउंट में अगर आपको पैसे को डिपॉजिट करना है तो ऐसा नहीं कि वहाँ पर बोला जाए कि आप अपनी होम ब्रांच पे जाओ वहाँ पर आपका काम ना हो। तो यहाँ पर सारी ब्रांचेस को इक्वल AU फाइनेंस बैंक मानता है। आप अपनी होम ब्रांच के अलावा किसी भी अदर होम ब्रांच से कैश को विड्रॉल कर सकते हो, कोई भी आपका फाइनेंशियल ट्रांजेक्शन का काम है तो वो आप काम करा सकते हो। बाकी इसमें भी अकाउंट में आपको हर महीने पाँच ट्रांजैक्शन फ्री में मिलने वाले हैं। उससे ज़्यादा अगर आप ट्रांजैक्शन एटीएम के जरिए करते हो तो बीस रुपये पर ट्रांजैक्शन चार्जेस, जैसे कि अदर बैंक भी लगभग इसी तरीके से लगाते हैं, वही आप सभी को लगने वाले हैं। बाकी डिजिटल जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं N F T, I M P S, R T G S, ये आप फ्री में ही कर पाओगे, इनके कोई भी चार्जेस नहीं लगाए जाते हैं। तो AU फाइनेंस बैंक भी एक अच्छा बैंक है। इसमें अगर आपको अकाउंट को ओपन करना है तो ऑनलाइन प्रोसेस से आप ओपन कर सकते हो। इसका भी वीडियो मैंने पहले ही बना रखा है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मैंने उसका लिंक दे रखा है। अब अगला बैंक कौन सा है हमारे पास, चलिए उसको भी हम डिस्कस कर लेते हैं। वो है IndusInd बैंक।
अब IndusInd बैंक में दो ऐसे अकाउंट हैं जो कि zero balance account है, आपको उसमें बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होती है, जिसमें कि पहला है Indus Delight zero balance account, वहीं दूसरा है Indus Digi Start digital saving account. ये अगर दोनों अकाउंट आप ओपन करते हो तो इसमें आपको बैलेंस को मेंटेन करने की ज़रूरत नहीं होगी, ऑनलाइन प्रोसेस से अपना अकाउंट आप ओपन कर पाओगे। अब इनमें डिफरेंट क्या है, कौन सा अकाउंट आपको चूज करना चाहिए उसके लिए भी बता देता हूं। तो आप सभी के दोनों ही अकाउंट zero balance account है और ऑनलाइन प्रोसेस से दोनों ही अकाउंट आप ओपन कर सकते हो। और इसमें खास बात यह है कि IndusInd बैंक में आप अपना जो अकाउंट नंबर है वो खुद से ही चूज कर सकते हो। आप चाहो तो अपना मोबाइल नंबर है, अपनी डेट ऑफ बर्थ या कोई भी लकी नंबर है उसको आप अपना अकाउंट नंबर बना सकते हो, वीआईपी नंबर प्लेट, ठीक है। अब यहाँ पर ये जो अकाउंट है इसमें भी इनकी जो मोबाइल एप्लीकेशन है काफ़ी अच्छी है, उसमें सारे ही फीचर एक ही जगह पर आपको मिल जाते हैं। लेकिन ये जो अकाउंट है, इस अकाउंट को अगर आप ओपन कर रहे हो तो यहाँ पर डेबिट कार्ड अगर आप इसका मंगाओगे तो आप देखोगे कि एक में आपको फाइव हंड्रेड रुपीज़ चार्जेस लगाए जा रहे हैं। वहीं जो Indus Digi Start saving account है उसमें two forty nine rupees debit card के आपको चार्जेस लगते हैं अगर आप एटीएम को घर के पते पर मंगा रहे हो। इन दोनों में डिफरेंट क्या है, तो डिफरेंट है इनिशियल डिपॉजिट का। जितने भी अकाउंट हमने आगे डिस्कस किए हैं उसमें किसी भी अकाउंट में इनिशियल फंड डिपॉजिट करने की ज़रूरत नहीं थी, लेकिन ये जो अकाउंट है इसमें आपको इनिशियल फंड डिपॉजिट करने की ज़रूरत होती है। डिलाइट saving account open करोगे तो उसमें दस हज़ार और डिजी स्टार saving account अगर आप ओपन करोगे तो यहाँ पर बीस हज़ार रुपये आप सभी को डिपॉजिट करने होंगे। अब यहाँ पर इनिशियल डिपॉजिट मनी जो होता है वो मनी आप सभी लोग एक बार अकाउंट में डिपॉजिट करते हो, उसके बाद में आप पूरा का पूरा पैसा अकाउंट ओपन होने के बाद में पाँच मिनट के बाद विड्रॉल कर सकते हो। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको उस अकाउंट में पैसे रखने हैं, नहीं तो बैंक चार्जेस लगाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। इनिशियल फंडिंग बैंक इसलिए डिपॉजिट कराती हैं क्योंकि वो चाहते हैं कि ऐसे लोग ही हमारे पास आएँ जिन्हें जेन्युइन तरीके से अकाउंट की ज़रूरत है। और उसमें अगर आप अपने बैंक खाते में पैसे एक बार डिपॉजिट कर लिए तो आप ही का वो अकाउंट है, क्यों पैसे विड्रॉल करोगे। तो बहुत सारे लोग अपने अकाउंट में पैसे रखना स्टार्ट कर देते हैं, तो बैंक इसलिए ये कॉन्सेप्ट अपनाती हैं। बाकी इनकी मोबाइल एप्लीकेशन के अंदर बहुत सारे फीचर्स मिलते, मिलते हैं आपको और कई सारे प्लेटफॉर्म पर आप सभी की काफ़ी अच्छी सेविंग हो जाती है। जैसे कि फ्यूल आप डलवाते हो इस कार्ड के ज़रिए तो वहाँ पर फाइव परसेंट का कैशबैक मिलेगा। Entertainment, dining and OTT जो प्लेटफॉर्म है वहाँ पर भी आप सभी की काफ़ी सेविंग होने वाली है। अमेजॉन से अगर आप शॉपिंग करते हो तो 5 परसेंट की कैशबैक वहाँ पर भी आपको मिलने वाला है। और ये जो है अकाउंट zero balance है यहाँ पर लिखा हुआ है, लेकिन इनिशियल फंडिंग आपको ज़रूरत पड़ेगी। अब किसी से भी लाओ पैसे, उधार मांग के लाओ, खाता ओपन करने के बाद आप पैसे उसको वापस कर सकते हो। विद इन फाइव मिनट के बाद आप पैसे विड्रॉल भी कर सकते हो आपका video kyc होने के बाद। बाकी ये जो है अकाउंट डिजिटल तरीके से ज़्यादा जो लोग यूजेज करते हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा है। स्विगी जोमेटो पे अगर आप फूड ऑर्डर करते हो तो 20 परसेंट की आपकी सेविंग होने वाली है। मूवी टिकट अगर आप बुक करते हो तो उसमें भी देखोगे कि बाय वन गेट वन जिस तरीके से क्रेडिट कार्ड पर आपको फीचर्स मिलते हैं लगभग उसी तरीके से saving account पर आपको मिलने वाले हैं। तो ये भी अकाउंट काफ़ी अच्छा है, उसको भी आप ओपन कर सकते हो। इसका भी लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। बाकी रही एफडी की बात, तो इसमें भी 355 डेज से ज़्यादा अगर आप एफडी करते हो तो 7.40 का आप सभी को इंटरेस्ट मिलेगा। और वहीं एक साल से डेढ़ साल के बीच में अगर आप एफडी करते हो तो 7.80 परसेंट आपको इंटरेस्ट रेट मिलने वाला है। तो यही इस वीडियो में आप सभी को बताना था। ये जितने भी बैंक हमने इस वीडियो में डिस्कस किए हैं, किसी भी बैंक में आप अपना zero balance saving account open कर सकते हो। आप इन अकाउंट में पैसे रखो या ना रखो उससे कोई problem नहीं। एक बार आपका अकाउंट ओपन हो जाए उसके बाद में कहीं पे भी इस अकाउंट को यूज़ कर सकते हो। आशा करता हूँ आज का वीडियो है आप सभी को काफ़ी पसंद आया होगा और आप सभी के मन में जो अकाउंट को लेकर के डाउट होंगे वो सॉल्व हो चुके होंगे। फिर भी आप सभी के मन में कोई भी क्वेश्चन है, किसी बारे में और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो मुझे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर लिखना, हम उसके रिलेटेड भी एक वीडियो ज़रूर बना देंगे।